वेलकम बेक गाईज आपका मेरे चलन पर बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि पता लगा है कि रेंटिडिन के अंदर कैंसर होने वाला ततव एंडी एमे मिला है तब से लोग काफी कन्फ्यूजड हैं कि अब रेंटिडिन के इलावा मतलब रेंटिडिन का एक अच्छा कौन सा हो सकता है यही कोशन गाईज मुझे यूटूब पर नहीं बलकि मेरे रिलेटेज्स मेरे नौन और यहां तक कि जो मेरे पेशेंट्स हैं उन्होंने मुझसे यही पूछा है और ओनेस्ली जो मेने आंस्वर उन्हें दिया है वही आंस्वर मैं आपको भी दूंगा इ इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में जितने भी डाउट्स होंगे वह पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे तो गाईज एसीडिटी को कंट्रोल करने के लिए दो तरह की मेडिसीन होती है मतलब दो तरह के ग्रूप्स होते हैं पहला होता है हिस्टामाइन ही खाना पसता है तो चाहिता करने का प्रोसीजर है उसे कान करे सुमस्त है करता है histamine तो जो हैस्टू वो लोकर है वो हिस्टा माइन को ब्लोक कर देति हैं जिससे 胃 scam बनता ही नहीं है और जो दूसरी घ्रॉप की medicine है उसे बोलते है proton pump inhibitors और इस group की medicine मेंग इस भी फर्स्ट वाली ग्रूप की मेडिसिन में आती है मतलब एस्टू ब्लोकर में ही आती है रेंटिडीम तो जब तक यह मैटर सोल आउट नहीं होता तब तक आप फर्स्ट ग्रूप को तो रहने ही दें और जो दूसरा ग्रूप है हमारा प्रोटॉन पॉम्प इन्हेटर का उ कि दूसरा है रेवेपराजोल और तीसरा है ओंबेपराजोल तो इनका आप यूज कर सकते हैं तो पहला है न्यूप एंटा 40 mg जिसे मैकलोड कंपनी मनाती है और इसके अंदर कॉम्पोजिशन मिलता है आपको पैंटा पराजोल और दूसरा है रैभी टॉप जिसके अंदर तो रेवेपराजोल कॉंपोजिशन मिलता है और इसे एरिस्टो कंपनी बनाती है और तीसरा है गाइज ओसीड 20 mg के कैपसूल्स है ये और इसे कैडिला बनाती है और इसी कोस्ट फिफ्टी टू रूपीज है 15 कैपसूल्स की तो गाइज ओनेस्टली मैं बता हूं तो जो मेरे जो मेरे जानकर है जिन्होंने मुझसे पूचा कि अब आगे क्या करना है हम अल्टरनेटिव औप्शन कौन सा यूज करें तो गाइज ओनेस्टली मैं आपको बता रहा हूं मेनि उन्हें सुजेस्ट किया है कि आप सेप के सिर्के का यूज करें जी हाँ काइज सेप के सिर् से मतलब 15 साल से रेंटिडिन का यूज कर रहे हैं तो एकदम से कैसे इसे बंद कर सकते हैं कोई alternative option बताएं तो honestly बताओं गाईस तो आप OCD का यूज कर सकते हैं जिसका असर काफी अच्छा है including मुझे भी जब acidity होती है तब मैं भी OCD का ही यूज करता हूँ और guys जो information मैंने आपको दी है वो सिर्फ information के लिए है मैं आपको बिल्कुल नहीं कह रहा है कि आप in medication का यूज करें जो भी मैंने आपको बताई है आप अपने डॉक्टर से consult करें और जो वो बोलते हैं आप उन्हीं को यूज करें ओके गाईस तो आशागरता हूँ कि जो मैंने आपको जानकारी दी है वो आपके लिए useful होगी तो गाईस ऐसे ही useful वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैलन को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई मैं नहीं वीडियो अपने चैलन पर अपलोड करूँ उसकी notification आपको सबसे पहले मिले तो गाईस मुझे जीजे इजाजत मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक इंटरस्टिंग टोपिक के साथ तब तक के लिए stay healthy, stay fit